हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम कक्षा पाँच के विषय सामाजिक ज्ञान के फुल होमवर्क को सॉल्व करेंगे, जो कि उत्तरी दिल्ली नगर निगम के द्वारा दिया गया है। तो बच्चों, वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन है, एक गेंद लीजिए और दिए गए चित्र के अनुसार उस पर स्केच पेन की मदद से पृथ्वी के उत्तरी ध्रुव, दक्षिणी ध्रुव तथा विषुवत रेखा को दर्शाइए तथा उसका चित्र अपनी कॉपी पर भी बनाइए। तो बच्चों, आप एक बॉल लेंगे, उसमें आपको दिखाना है उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव और विषुवत रेखा कहाँ पर है। तो बच्चों, उत्तरी ध्रुव जो है वो ये है और नीचे कौन सा ध्रुव है? दक्षिणी ध्रुव। बीच में है ये बच्चों विषुवत रेखा। तो आप इस तरीके से चित्र बनाएंगे। नेक्स्ट है जीवन कौशल। सूर्य का हमारे जीवन में बहुत महत्व है। ऐसे दस कार्य लिखिए जहाँ सूर्य की आवश्यकता होती है। तो बच्चों, इसके आंसर है प्रकाश प्रदान करने के लिए, अपना भोजन उगाने के लिए, बिजली पैदा करने के लिए, जल चक्र में मदद करता है, खाना पकाने के लिए सोलर कुकर के द्वारा, अपने कपड़े सुखाने के लिए, अपने पानी को गर्म करने के लिए, अपने पानी को कीटाणु मुक्त करने के लिए, सर्दियों में हमारे घर को गर्म करने के लिए और सूर्य हमें शरीर को गर्म करने के लिए गर्मी प्रदान करता है। अब है बच्चों महावीर जयंती। हम जानेंगे महावीर जयंती के बारे में। यह जैन धर्म का प्रमुख पर्व है। यह पर्व जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर महावीर स्वामी के जन्म के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। बच्चों, ये पिक्चर है किसकी? महावीर स्वामी की। अब क्वेश्चन है, यदि रातें छह महीने की होती तो इससे हमारे जीवन में क्या परिवर्तन आता? संक्षेप में लिखिए। आंसर है बच्चों, यदि रातें छह महीने की होती तो पेड़ पौधे नष्ट हो जाते, क्योंकि पेड़ पौधे अपना भोजन सूर्य की किरणों की सहायता से बनाते हैं। जब पेड़ नष्ट हो जाते तो ऑक्सीजन की कमी होती, जिसके कारण हमारा जीवन संभव नहीं हो पाता। अगला क्वेश्चन है, अपने घर से विद्यालय तक का मानचित्र बनाइए तथा रास्ते में आए मुख्य जगहों जैसे कि दुकान, दवाई की दुकान आदि को मानचित्र में चिन्हित कीजिए। तो बच्चों, आप यहाँ पर ये नक्शा देख रहे हैं मानचित्र में। यहाँ पर ये जैसे कि मेरा घर है, यहाँ से जब हम स्कूल के लिए जाते हैं तो रास्ते में हॉस्पिटल पड़ता है, उसके बाद स्कूल आता है। यदि हम इस तरफ जाएंगे तो रास्ते में दुकानें पड़ेंगी, ये पार्क है, इधर बच्चों ये घर हैं, दुकानें हैं। तो आप भी इस तरीके से अपने घर से विद्यालय तक का मानचित्र बनाएंगे। नेक्स्ट है जीवन कौशल। आप आसपास के पंद्रह गांव या स्थानों के नाम लिखिए। इन्हें अपने घर से नज़दीक तथा घर से दूर में बांट कर लिखिए। तो जैसे कि घर से नज़दीक हैं, रामनगर में मेरा घर है तो रामनगर के आसपास जो क्षेत्र हैं, जो गांव हैं, अहिंसा वाटिका है, Jagatpuri, new modern Shahdara, Mansarovar park, Tyagi colony. घर से दूर हैं Chandralok colony, Nandnagari, Taherpur, Shivaji park, Jyoti colony, Babarpur, Jafrabad, Seelampur, Bhajanpura. Next है आज का दिन राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस। भारत में हर साल 11 मई को राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस नेशनल टेक्नोलॉजी डे मनाया जाता है। आज ही के दिन देश में तकनीक क्रांति आई थी। साथ ही उन्नीस सौ अट्ठानवे में भारतीय सेना ने पोखरण परमाणु टेस्ट किया था। इसके अलावा भारत ने आज के ही दिन ऑपरेशन शक्ति मिसाइल को भी सफलतापूर्वक पूरा किया था। तो बच्चों, आप यहाँ पर ये देख सकते हैं, ये सभी तकनीकी साधन हैं। नेक्स्ट है, दिए गए चित्र को अपनी कॉपी में बनाइए तथा पेंजिया महाद्वीप और पैंथलासा महासागर को दर्शाइए। बच्चों, आप ये चित्र में देख रहे हैं, ये जो व्हाइट कलर से है ये पेंजिया है। पेंजिया महाद्वीप पहले इस तरीके से मिला हुआ था और जो इसके चारों तरफ ये ब्लू कलर है ये पैंथलासा महासागर है। आप इसका चित्र अपनी कॉपी में बनाएंगे। नेक्स्ट है जीवन कौशल। यदि आपको पेंजिया महाद्वीप पर जाने का अवसर मिले तो आप वहां अपना समय कैसे बिताओगे, संक्षेप में लिखिए। आंसर है पेंजिया महाद्वीप पर उस समय पर्याप्त ऑक्सीजन नहीं था, जिसके कारण वहां जीवन संभव नहीं था। वहां कोई मनोरंजन का साधन भी नहीं था, वह बिजली भी नहीं थी, वहां खाने के लिए भी पर्याप्त भोजन नहीं था, जिसके कारण हम पेंजिया महाद्वीप पर नहीं जाना चाहेंगे। नेक्स्ट है गतिविधि। भीगे हुए अनाज में परिवर्तन का निरीक्षण करें और इसकी तुलना आरंभ के सूखे बीजों की अवस्था से करें। आंसर है, मैंने भीगे हुए अनाज को गीले कपड़े में बांध कर रखा तथा उसे समय-समय पर गीला भी रखा। अनाज को पर्याप्त हवा व पानी मिला, जिसके कारण उनमें अंकुरण हुआ और वह उग गया। जबकि आरंभ के जो सूखे बीज थे वह सिकुड़े हुए थे, उनमें कोई अंकुरण नहीं था। नेक्स्ट है, दिए गए मानचित्र को देखकर सातों महाद्वीपों तथा पांचों महासागरों के नाम लिखिए। बच्चों, इस मानचित्र में हमें सातों महाद्वीप को देखकर लिखना है कि कहाँ-कहाँ पर लिखे हुए हैं महाद्वीप के नाम और पांचों महासागर। तो यहाँ पर महाद्वीप हैं बच्चों, एशिया, यूरोप, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, अंटार्कटिका। तो हमारे महाद्वीप हैं सेवन, एशिया, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया और अंटार्कटिका। अब है बच्चों महासागर।
महासागर कितने हैं? फाइव। कौन कौन से हैं? प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, आर्कटिक महासागर, हिंद महासागर और दक्षिणी महासागर। तो बच्चों ये पांच महासागर हैं।
नेक्स्ट है जीवन कौशल। गर्मी तथा सर्दी के विभिन्न दस दस फलों तथा सब्जियों की सूची बनाइए। तो बच्चों गर्मी के फल हैं आम, पपीता, अंगूर, सेब, अनार, तरबूज, खरबूज, अनानास, केला, आड़ू। सब्जियां हैं भिंडी, कटहल, प्याज, आलू, टमाटर, तुरई, लौकी, शिमला मिर्च, सीताफल, टिंडे। सर्दियों के फल हैं अमरूद, नाशपाती, संतरा, सेब, मौसमी, अनार, बेर, अंगूर, चीकू, कीवी। सब्जियां हैं बंद गोभी, फूल गोभी, बैगन, आलू, टमाटर, प्याज, गाजर, मूली, शलजम, चुकंदर। नेक्स्ट है किसी वस्तु को धूप में रखिए तथा लगातार दस दिनों तक निश्चित समय पर देखिए कि उस वस्तु की परछाई में क्या अंतर आता है। तो बच्चों आंसर है वस्तु को दस दिनों तक धूप में रखने पर यदि हम उसे निश्चित समय पर देखेंगे तो उस वस्तु की परछाई में कोई अंतर नहीं होगा, वह उसी आकार की होगी और उसी दिशा में होगी। लेकिन यदि हम उसे अलग-अलग समय पर देखेंगे तो उसकी परछाई में और उसके आकार में अंतर होगा। अब बच्चों है जीवन कौशल। गर्मी की धूप तथा सर्दियों में सर्दी से बचने के लिए पाँच पाँच उपाय लिखिए। आंसर है गर्मियों में धूप से बचने के लिए अधिक से अधिक पानी पीना चाहिए, आंखों को धूप से बचाने के लिए चश्मे का प्रयोग करना चाहिए, त्वचा को धूप में जलने से बचाने के लिए दस्तानों आदि का प्रयोग करना चाहिए। गर्मी में अधिक बाहर नहीं निकलना चाहिए। हमें गर्मी में ढीले व हल्के रंग के कपड़े पहनने चाहिए क्योंकि हल्के रंग धूप के कुचालक होते हैं। नेक्स्ट है सर्दियों में सर्दी से बचने के उपाय। गर्म कपड़े पहनने चाहिए, जूते जुराब पहनने चाहिए, घर से बाहर ठंडी हवा में नहीं निकलना चाहिए, घर के खिड़की दरवाजे को बंद रखना चाहिए, गर्म पदार्थों का सेवन करना चाहिए। बच्चों यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.